कि दोस्तों मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ पेटियम कैसे यूज़ करते हैं बहुत यह असान तरीके से कि सबसे पहले आपके बाएंडुड फोन होना चाहिए कि उसके आप प्ले इस्टोर में जाएं कि और यहां टाइप करें पेटियम पेटियम जिसे आप पेटियम करेंगे यह आ जाएगा इकन आपके सामने इसको आप इस्टोर कर दें मैंने यह पहले से इस्टोर कर रहा है इसलिए अपडेट मांग रहा है यह जैसे ही इस्टोर हो जाता है तो आपको ओपन करना हुगा इससे ओपन करते ही वह पुछेगा आप से कि साइन इन करना है यह साइन अप करना है तो आप न्यू कस्टमर हैं तो आप सबसे पहले आप साइन अप करेंगे साइन अप में आप अपने मोबाइल नंबर और इमेल आईडी आपका जो भी हो वो इसमें डालेगी है मोबाइल नंबर पर एक ओटी भी आएगा वन टाइम पासवर्ट कहते हैं जिसे वो उसमें डाले हैं और आपका प्रेटियम एकाउंट जो है रेइस्टर हो जाएगा फिर आपके उससे लोगिन कर सकते हैं तो जैसे कि मैंने पहले से लोगिन किया हुआ है तो मैं डारा को उसको ओपन करूंगा यह जैसे खुल रहा है उपन होते ही आपके पास यह पेज खुलेगा इसमें आपकी पूरी प्रोफाइल होगेगा आपने जो डाली थी साइन अप में वो लिखी होगी यह जैसे पूरा इस तरह से योद्धि आप इसमें और चार्प्शन है पे का एस बूंग का पास बूक और एकशे मूनी मदल्हा आप किسी को भी करना चाते हैं तो यहां है कितना बैलेंस पड़ा बैटीम एकाउंट में वो शो होगा जिसमें पास्बूग में अपनी बताता हूं इसमें अभी कुछ भी नहीं है इसमें आप आरसन इसे अपना मोबिल रिचार्च कर सकते हैं इस तरह से लेंड लाइन का बिल जमा करा सकते हैं यह कैसा देते हैं जिसे आपको मोबिल रिचार्च करना बतागा हूं मोबिल रिचार्च जैसे करना है तो इस पर क्लिक करना आपको जो भी एक आउन जो भी मोबिल नमबर आपको रिचार्च करना है वो इसमें डाल दीजिए उसके बाद जितना एमाउट का आपको रिचार्ज करना है वो यहाँ पर डाल दीजिए फिर प्रोसेड प्रोसेडें टूरिचार्ज इस पर आप जिसे ही क्लिक करेंगे वो आप से पूछेगा कि आपको credit card से देना है या debit card से देना है तो आप जो भी option select करेंगे उससे आपका recharge हो जाएगा mobile इसमें आपको कहीं दुकान पे किसी recharge mobile पर जाने की जुरूद नहीं है आप बेटर बेटर अपने android phone से ही recharge कर सकते हैं ऐसे का ऐसा ही जैसे आप electricity bill लोड़ना चाहते हैं तो इस प program का light का भी लाता है तो इस पर क्लिक कर देंगे तो यह आप से केनो नंबर पुछेगा select your district district पुछेगा जो भी आपकी district है वह आप डाल दीजे उसके बाद consumer नंबर पुछेगा हर एक light bill के अंदर side में एक केनो नंबर लिखा हो आता है consumer नंबर वह आप इसे यहां पर डाले आपका detail आपके सामने हो जाएगी आप credit card से बढ़ना चाहते है bill या debit card से तो वह आप select करके आप bill जमा कर सकते है light का, उसकी receipt भी आपके इसी android के अंदर आजाएगी और आपके पूरी deal के bill की detail भी इसमें आजाएगी नाम, address, amount वगरा जित्ते का bill है इस तरह से आप easily electricity bill भी आप बेट के आप अपने आप बर सकते हैं इसमें आपको अलग-अलग offer भी दिये होते हैं कोई shopping करना चाहते हैं तो shopping भी कर सकते हैं कुछ भी movie ticket खरना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं आप बेटे-बेटे android phone से किसी का भी bill वगेरा कुछ भी जमा करा सकते हैं और जैसे आप ज my order में जैसे मैंने इस तरह से receipt आपको show हो जाएगी अगर बिल जमा कराते हैं तो बिल की रिकुरी receipt आपको यहां show हो जाएगी इस तरह साब बेटे-बेटे आप कई भी अपने android phone से किसी का भी light का bill वगेरा जमा कर सकते हैं mobile रिचार्च कर सकते हैं कि ओके दोस्तों यह आपको समझ में आगया होगा बहुत ही इसली है असान है यह देखिए कोई shopping करनी हो आपको reverse इसमें reward point भी मिलता है केश केश बेक भी मिलता है कोई ऐसा application नहीं है जिसमें आपको कुछ भी जैसे light का भी जमा करना चाते हो तो first recharge पर इस पर केश बेक भी म कि आपको दिये जाते हैं इस तरह से बहुत ही आसान है आप उप्योग में ले सकते हैं इसको तो आपको इस समझ में आ गया होगा बिल्कुल अच्छी तरह से एक और भी कोई जान करें आपको चाहिए तो मेरा चैनल जो है एलकेस नाम से उसको सब्सक्राइब कर दीजिए तो अलग अलग जान करें आपको अविलिबल हो जाएगी ओके धन्यवाद